हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका GENIUS ACADEMIC CLASSES में। मेरा नाम है संदीप सिंह और मैं ये वीडियो जो आज लेके आया हूँ ये बेसिकली NEET के फॉर्म के रिस्पेक्ट में है कि हमें फॉर्म भरना कैसे है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपका जो ये टेस्ट करवा रहा है, कंडक्ट कर रहा है, उसका नाम है national testing agency, that is NTA। और आप देख रहे हैं कि सबसे पहला नोटिफिकेशन लिखा है आपके सामने, please follow the following instruction carefully before filling the online application form. सबसे पहले आप ध्यान रखेंगे कि कोई भी करेक्शन फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है registration के दौरान, यानी आप जब registration कर रहे हैं तो प्रॉपर ध्यान रखें, कोई भी इंफॉर्मेशन गलत ना इनपुट करें सबमिट होने से पहले। Be careful, uh, be extremely careful in filling the application form. You can edit, modify and, uh, any information before submitting the section. ठीक है, यानी जब आप registration कर रहे हैं उस समय आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी डाटा आपने डाला है एक बार रीचेक करने के बाद ही सबमिट करें, वरना उस पर आप दोबारा करेक्शन नहीं कर सकते। ठीक है, आपका photograph, signature, left and right finger, thumb impression and all certificate, ये सबको सब सबका सब आपको अपलोड करना है। साथ में जो mobile number और आप email ID डालेंगे उसमें जो ओटीपी आएगा उसको भी ध्यान रखना है कि वो email ID कौन सी थी या mobile number कौन सा था, क्योंकि लास्ट तक जो भी नोटिफिकेशन मिलेंगे आपको NTA के थ्रू वो सब इसी मेल आईडी या mobile number पे ही मिलेंगे। अगला पॉइंट है choose question paper medium carefully as it can not be change. आपको क्वेश्चन मीडियम भी यहाँ पर सेलेक्ट करना है। और नेक्स्ट पार्ट आता है इस वीडियो का, उसमें लिखा है कि इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट डेट्स कौन कौन सी हैं जिसमें बेसिकली हमें फॉर्म को फिल करना है। तो नाइन फरवरी टू नाइन मार्च आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं पाँच बजे तक, और लास्ट डेट जो है वो नाइन मार्च ट्वेंटी फोर है, और जो कि टाइमिंग है आपका इलेवन फिफ्टी पी एम। ठीक है, जनरल के लिए जो फॉर्म की फीस रखी गई है वो सेवनटीन हंड्रेड, ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी के लिए रखी गई है वो सिक्सटीन हंड्रेड रखी गई है, और S C, S T, P W, B D third gender के लिए रखी गई है वन थाउजेंड फीस, और साथ में इसमें एक्सेस फीस भी इंक्लूड है जैसे कि जी एस टी होता है। आपका एग्जाम जो कंडक्ट कराया जाएगा वो फाइव मई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर संडे का दिन है। ठीक है, दो सौ मिनट का पेपर है, मतलब आपका तीन आवर्स ट्वेंटी मिनट्स का टोटल टाइमिंग है। दो बजे से लेके पाँच बीस तक आपका पेपर स्टैंडर्ड इंडियन टाइम में होगा। ठीक है, आपके सामने वेबसाइट लिखी है exam N T A A C dot NEET dot slash NEET, ये आपका वेबसाइट है, और आपको रिजल्ट जो डिक्लेयर होगा वो फोर्टीन जून टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर को होगा। नेक्स्ट पार्ट आता है, कैंडिडेट को जो भी अप्लाई करना है वो ऑनलाइन मोड से करना है, ध्यान रखिएगा। और application form और in any other mode will not be accepted, only one application is to be submitted. अगर कैंडिडेट का registration गलत हो जाता है तो वो दोबारा सबमिट फॉर्म नहीं कर सकता, यानी वो कंसीडर नहीं किया जा, जाएगा। अगला पॉइंट ये है कि आपको जो भी फॉर्म भरना है उसके फॉलोइंग स्टेप्स हैं, जैसे कि पहला स्टेप है यहाँ पर registration form, ठीक है, भरना है। दूसरा स्टेप है application form. Application form भरते समय आपको कुछ ध्यान में रखना है, जैसे आपके सामने लिखा, लिखा है कुछ upload scan images, candidate recent party, passport size photo, photograph, post card size photo, signature, left and right thumb finger और सिटीजनशिप, uh, जो सर्टिफिकेट है वो सब का सब आपके साथ होना चाहिए। ठीक है, जब आप फॉर्म भरने जाएं। और आपका जो भी फोटो है वो ब्लैक एंड व्हाइट में या कलर दोनों चलेगा, लेकिन उसमें फेस की विजिबिलिटी जो है एट्टी परसेंट होनी चाहिए। मास्क नहीं लगाना है आपको, चश्मा जो है आप, अ, कोई और कलर का यूज़ ना करें, ठीक है, और कैप का भी यूज़ ना करें। Scan photograph, signature and left, uh, right hand finger thumb expression should be जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। प्लस इसके बाद साइज़ भी लिखा है आपको कि कितने साइज़ का होना चाहिए, यानी पासपोर्ट साइज़ की फोटो जो है वो दस के बी से लेकर दो सौ के बी होनी चाहिए। Scan post post card size का जो फोटोग्राफ होना चाहिए वो दस के बी से दो सौ के बी होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका signature जो है, आपका जो साइन है वो four K B to thirty K B होना चाहिए, क्लियरली विजुअल होना चाहिए। उसके बाद लेफ्ट एंड राइट फिंगर और थंब का जो हो आपका साइज होना चाहिए वो लगभग होना चाहिए ten K B to two hundred K B, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पर वीडियो में लिखा है आपका five fifty K B to three hundred K B जो है आपका P W B D certificate जो है वो होना चाहिए। अगला पॉइंट है आपका थर्ड जो स्टेप है यहाँ पर फी सबमिशन का है, जो कि आप नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं या डेबिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट है यहाँ पर all candidate must ensure that they have to provide the correct email address and mobile number when candidate registered they have to enter the OTP received on the registered mobile number and before submitting the fees. आपका जो नंबर है वो आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, जिससे वेरिफिकेशन भी होगा। तो आप ध्यान रखिएगा कि ये सारे के सारे चीज़ें जो लिखी हैं उसको बिल्कुल ही कंसीडर करिएगा, क्योंकि अगर आप इसके गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग नहीं चलते हैं तो आपका फॉर्म सबमिट प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा, ठीक है। अगला पोर्शन इसमें आता है कि आपको जो एग्जाम देना है बेसिकली वो आपका एग्जाम जो है पेपर पेन बेस्ड एग्जाम है। Candidate must ensure that their email address and mobile number to be registered in their online application form and their own as relevant information communication will be sent by the NTA through the email on the registered mail address. आप जो भी नंबर डालें या जो भी मेल आईडी डालें उसका पासवर्ड आपको याद होना चाहिए और वो फ़ोन भी आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, क्योंकि registration के दौरान भी आपको फ़ोन ज़रूरी होगा, दैट मीन्स उस नंबर की जरूरत पड़ेगी और बाद में भी इसकी जरूरत पड़ेगी। अगला सेक्शन है कि आपका एग्जाम जो लोग फ्रेशर्स हैं उनको नहीं पता होता है पैटर्न क्या है, तो पैटर्न यहाँ पर दिया हुआ है। फिजिक्स के जो क्वेश्चन आएंगे वो टोटल नंबर रहेंगे थर्टी सिक्स, यहाँ पर section sorry thirty five section A में रहेंगे और सेक्शन बी में फिफ्टीन रहेंगे, ठीक है। तो टोटल जो क्वेश्चन रहेंगे आपके टू हंड्रेड रहेंगे, जिसमें आपको सेवन हंड्रेड ट्वेंटी मार्क्स का टोटल पेपर होगा, ठीक है। तो वही क्राइटेरिया है केमिस्ट्री के लिए, फिजिक्स के लिए, बॉटनी के लिए और जूलॉजी के लिए। थर्टी फाइव सेक्शन ए में है सब में और फिफ्टीन जो है सेक्शन बी में। तो टोटल क्वेश्चन यहाँ पर दिए हुए हैं, तो आपको ध्यान रखना है। और प्रत्येक क्वेश्चन सही होने पर चार मार्क्स मिलेंगे और अगर गलत होता है तो एक मार्क्स निगेटिव हो जाएगा। ब्लैक आपको नेक्स्ट पॉइंट दिया है एग्जामिनेशन का जो मोड है वो कैसे है। NEET 2024 जो है वो पेपर बेस्ड पेन और पेपर बेस्ड है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि आप बॉल पेन का ही यूज़ करेंगे, सेंटर में जो आपको अलॉट किया जाएगा। ड्यूरेशन जो होगा वो थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट्स होगा। मीडियम जो है ये मल्टीपल मीडियम्स में पेपर होते हैं, जैसे कि असमी है, बंगाली है, गुजराती है, ये आपका जैसे कि हिंदी है उसी तरह से मल्टीपल ऑप्शन मिलेंगे आपको, ठीक है। अब सीट का जो डिस्ट्रीब्यूशन है एमबीबीएस और बीडीएस के लिए वो टेन परसेंट है जो आपका जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए, अदर बैकवर्ड कास्ट के लिए जैसे कि ओबीसी कास्ट के लिए ट्वेंटी सेवन परसेंट है, एससी के लिए फिफ्टीन परसेंट और शेड्यूल ट्राइब के लिए seven point four percent, seven point five percent sorry. तो MCC is conducting counselling for MBBS, BDS और अगर अदर सेक्शंस देख लीजिए, जैसे हंड्रेड परसेंट सीट जो है एमबीबीएस बीडीएस सीट के लिए बीएचयू ओपन करता है, एम्स ओपन सीट करता है हंड्रेड परसेंट एमबीबीएस सीट के लिए, ठीक है। जिपमर जो है और इंटरनल सीट्स जो हैं वो भी बेसिकली देते हैं यहाँ पर कौन कौन से कोटा लगते हैं उसके बेसिस पे। आप ध्यान रखिएगा कि जो नर्सिंग का एग्जाम है इस बार वो भी इसी के थ्रू हो रहा है, तो आप कोशिश करिएगा कि जो लोग नर्सिंग की तरफ जाना चाहते हैं उनको NEET का फॉर्म भरना बहुत ज़रूरी है। एट लास्ट एक पॉइंट रह जाता है, वो मैं बता रहा हूँ आपको कि जो लोग के माता पिता जो हैं वो आर्मी में हैं तो वो कृपया करके अपना डिपेंडेंट कार्ड बनवा लें, ठीक है, जिससे आपको NEET में रिलैक्सेशन मिले और अगर आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें आपको काउंसलिंग के दौरान कंसेशन मिलता है, यानी अच्छे कम नंबर होने पर भी आपको सिलेक्शन मिल सकता है एमबीबीएस में। तो ध्यान रखिएगा, ये ज़रूर बना लीजिए क्योंकि उनका भी कोटा होता है। तो हालांकि आपको लग रहा होगा कि ऐसा नहीं होता, लेकिन आप जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैंने वीडियो में आपको पूरा अपडेट दे दिया है, और हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जिससे इस तरह के रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहें, और चैनल को फॉलो करें, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। Thank you.